हेलो दोस्तों आज हम करेंगे वेर स्टार्स एप्रोक्सिमेशन थोरं और वही इसकी स्टेटमेंट्स पढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब भी ज Air app है ना वो ह intersection भी है को सके रिल Кंटिनूज भी है को हरेन कंटिन्यूज फंक्शन ब्रांसन इसतरे लिकोंगा वहीं 허팝 ऑBox नहीं है कहाँ पर closed interval कहां पर define है closed interval AB पर ठीक है वही then फिर अमने क्या परूव करना है कि F है न वो real continuous function है और define कहां है closed interval AB पर then there exist a sequence there exist a sequence of real real polynomial की एक ऐसी sequence exist करेगी हमने परूव करना है कि मतलब हम उस sequence को नाम दे सकते हैं कि P है जो कि converge भी करेगी which converge uniformly कैसा converge करेगी uniformly converge करेगी to Fx Fx को क्या करेगी uniformly converge करेगी और close interval पर ही करेगी ठीक है ने बाई तो हमने ये करना है परूव के बाई F कोई real continuous function है define close interval AB पर है और फिर हमने ऐसे परूव करना है कि there exist a sequence of real polynomial Pn which converge uniformly to Fx on AB तो हम परूफ में जाएंगे तो देखो क्या करेंगे if A is equal to B ले ले हम अगर A is equal to B ले ले तो दैन क्या हो जाएगा भई F of X है जो वो F of एक एक पल हो जाएगा ठीक है नहीं तो F of X जब F of एक एक पल हो जाएगा तो जो theorem है ना the theorem is true है ना theorem true हो जाएगी कुछ भी निकरने जरूर थे taking Pn X to be A जो जो ठीक है ना भई जब A is equal to B ले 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 एक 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 इस इकल टो F जाएगा तो क्या हो जाएगा देन तो फोरम जे ट्रू टेकिंटी ने नेक्स तू बिस constant polynomial constant polynomial के रूम में ले लिया तो भाई और constant polynomial है यह define अमने कैसे कर दिया फिर defined by Pn X is equal to F e इस तरह से 4 all n ठीक है ना भई अब अम इस case में थो ठीक होगे जब A is equal to B ले लिया तो दैन Fx F1 के एकवल हो गया और थे उना ममारी ट्रू हो गई और Pn X को आमने constant polynomial कर दिया और वो define इस तरह से कर दिया कि Pn X F of F के equal होगा 4 all n के लिए 4 श्रवी अन के लिए तो अब आमने दूसरे case में क्या करना है दूसरे case में नहीं करया कि दस इस प्रकार हम आजूम करते हैं दस वी आजूम दैट ए लेस्टेन बी लेंगे ना तब देखो तब हमने देखा हैंगे आल्सो वी सी दैट ए लेस्टेन बी लिया है और हम यह भी देखते हैं कि हखें कि जो लेनेर्ज ट्रांस्फ़ार्मेसिन अना एल्पी लेनएरर कि ट्रंस कि पॉर्मेंशन तो किस तरह ग्लीनेर्ट ट्रांसफॉर्मेशन एक्स माइनस ए बी मैंस ए मेरिएक request है वही थे और हम को नहीं है ध्यान से देखें और पूरी देखें एक बार फिर समझ में नहीं आए तो फिर बताणा दा लीनियर ट्रांस्मोर्मेशन है वही यह एक्स पाई ए तो हमने यह डिफाइन कर दी और एक बात हो रहा है कि आल्सो इस कंटिन्यूज मैपिंग एक कंटिन्यूज जो मैपिंग है कलोज इंट्रूवल पर ही है वो भी और ओन्टू है यह जीरोवल पर ठीक है नहीं तो अब अमारे क्या है सो इन आवर डिसकसन जो हमने डिसकस करया है जो हमने विचार अमारे दिखाई है इस ठोरम के लेकर आभी तक हमने एक नियम है कि विदाउट लोस ओफ जन्नेटी इस नियम से कह देंगे कि वी टेक a is equal to 0, b is equal to 1 हमने a को 0 ले लिया है, b को 1 ले लिया है now we know that 4 positive integer n positive integer n, n k n और k, small k कहेंगे आम इसको n, n k जो वेहर, जो k की value होगी न, वो 0 और n के बीच में ही लाई करेगी ठीक है बई, और जो एक binomial coefficient होगा बई binomial coefficient n k ठीक है न, यह n k होगा, इस तरह से, इसको हम n c k भी लिखते हैं, प्लस बन में अपने करया हूँ, इसका फार्मूला उत्ता, n factorial, r factorial, n minus r factorial, यह वोगा है न, यह वैसे एक्स्ट्रा बता रहा है, फैक्टोरियल को हम इस तरह भी लिख सकते हैं, या इस तरह लिख सकते हैं, ठीक है वई, इतनी बात है, अब हम जो यो n c k है न, इसी को n k लिख रहे हैं, बस कुछ नहीं, मतलब मैं इसको यह बताश, इस तरह भी लिख सकता हूँ, n c k, और यह define कैसे कर दिया, define as, यह वही फार्मूला है, जो पलस बन में है, आप क्या चेंज हो जाएगा, वही है व n minus k factorial, यह हो गया वही, यह define कर दिया वही हमने, ठीक है न, तो हमने क्या कर दिया है वही, यहां तक तो हम आए गए थे, फिर हमने assume किया कि a less than b है, also we see that linear transformation, यह इस तरह की transformation, और also continues mapping 0, 1 और on 2 भी है, 0, 1 पर close interval, so in our one discussion में, without loss of generality, generality, तो take a 0 ले लिया, b 1 ले लिया, तो we know that, कि positive integer n and k exist करेंगे, और k की value 0 n के बीच में होगी, और binomial coefficient n के, nc के b लिख सकते हैं, और define होगा यह, यह हमने, यहां तक करया है भाई, ठीक है, अब नहीं है, अब एक ऐसा, now, देखो भई, theorem को करने के लिए, कुछ step आपको ध्यान में रखने होते हैं, क्योंकि theorem है, भई, यह कोई सवाल नहीं है, दस्वी बार भी के अच्छी तरह से, आपको और एक चीज कलिए रोगी, कुछ आपको याद भी रखने पड़ेंगे, और कुछ हम समझाएंगे, अब आगे देखो, तो अब हम क्या करते हैं, now, now we define, फिर हम क्या कर देंगे, कि एक, now we define a polynomial, एक polynomial, उसका नाम हमने दे दिया, bn, bn मतलब best in polynomial, और हमने एक polynomial को डिफाइन कर दिया, जैसे की, उस polynomial को define करने जा रहा हूँ, मैं यह most step है, यह याद रखना आपने, कि 0 to n, और n k, वही जो हमने define किया था, n k, समूल के चलेगा, और x की power, k, और 1 minus x, n minus k, और f of k by n, वही इसको मैं नहीं है, star equation नाम दे देखता हूँ, कैसे मानने हाइए, g, k, 0 से n तक जा रहा हूँ, और n k लगा दिया, x1 minus x इस थोरम में आपड़ोगे न, यह बहुत ही most term रहेगी, x1 minus x, तो कुछ भी नहीं करा, यहाँ तो power k कर दी, यहाँ power n minus k कर दी, यह कर दी, तो अमने यह करके, f of k by n साथ में लगा दिया, ठीक है व तो आप तो बार, किम बार practice करेंगे, अच्छी तरह से, कि थोरम तैयार हो जाएगी, n की value बताने पड़ेंगी, 1, 2, 3, up to इसी तरह से चलती रहेंगी, और जो x है न, वो बिलोंग करेगा, close interval, 0, 1 में, ठीक है न, यहाँ तक कोई दिक्कर नहीं, हमने एक डिफाइन कर दिय इस तरह से बैरिस्टेन फॉलनोमियल कहते हैं वही, तो वही इस फॉलनोमियल को हमने डिफाइन कर दिया, समेशन के 0 to n, n के, x की पावर के, x, 1-x लेकर, k, n-k, और f हो भाई, मतलब n-k, यहाँ तक की पावर के, फिर n-k, इस तरह से आप याद भी कर सकते हैं, इस तरह को अगर देखो भी, यह हो गया यहां तक, आगे देखो भी, जो पलनोमियल, अमने स्टार इक्वेशन में, डिफाइन किया हैं, न भी, the polynomial in star equation में है जो कुछ polynomial का मने नाम बताया थाने क्या है उसको हम कहते हैं or called बरिस्टेन polynomial ठीक है ने बई ये नाम है बई इसका ध्यान में रखना है ठीक है ने कभी भी एक्जाम में दो नमबर का आए तो इसकी definition और वो है जो definition मतलब उसको लिख के दिखाना आपता है we shall we shall prove हमने प्रू करना है कि we shall prove that certain बरिस्टेन प्रोनोमियल exist करेगा अगर अम इस चीज़ को परू करने में काम्याब हो जाते है ना भई तो अमारी थेवरम complete हो जाएगी ठीक है ना और exist भी करेगा और which यूसी भी होगा uniformly continues भी होगा टू एफ और कहां पर होगा ओन जीरो वन पर ठीक है वई यहाँ तक हमने क्या करया जो स्टार एक्वेशन में हमने प्रोनोमियल को डिफाइन किया था समेशन के जीरो टू एन n k x की पावर k 1-x की पावर n-k और f of ky yn उस पोलनोमिल को बरिफिटेंड पोलनोमिल कहते हैं अब हमें परू करने की जवाब शकता है ना कि बरिफिटेंड पोलनोमिल क्या करता है exist भी करता है और वो क्या है you should be to f अगर हम इस चीज़ को यह है अमारी वेश्टास एप्रोक्सिमेशन थोरम का पॉइंट जिसको हम परूर करके दिखाएंगे भई ठीक है ना तो अब हम क्या करेंगे एक ट्रम नाव कंसिडर दा अएडेंटिटी तो वह उसाइडेंटिटी में क्या करेंगे हम सेमेशन कि यह 0-2 एन हैना एन के हमने मानना था और एक्स उर वन मायने सेक्षां नमानना था ने जैसे उसमें मानना था कि यहां भी हम वही करेंगे तो के समोल रखना बैए आप पुरी थोरम में ध्यान रखना मेरे से गलती हो जाती है मैं बढ़ा ले जाता हूं तो आपने समोल ही रखना है तो n-k वह सेम चलेगा वही अन माइन के कि कि लेलिया एफ वहाइन अटा देता है ऑटने के बाद जो यह आ आता है ना तो यह आम डिफाइन कर ना है और रफ वाई आट थे मिल बन बन जाता है ठीक अå बता रहा था था आ है तो आव में चीज है ना जो depends 1-x और इसकी इसको पावर होगी ना वैई एन है तो ये वनका रजल्ट देगी हम इसको उपन करेंगे वनकी पावर एन वान तो ये जो फैक्ट हमने करें हैं ये मैं आशा करता हूँ कि बायनुमियल यद्यू है बायनुमिल अगर इसमें जाएंगे तो लंबा खिंद आव ऐसे भी लंबी expansion है ना binomial expansion से अगर आप इसको open करेंगा ना और किसका binomial expansion भई x 1-x और इसकी power n का ये है वई अगर इसके बाद अम ये अमने consider कर दी वई identity अम इसको परूब करने के step पर चल पड़े हैं तो हम binomial expansion लगाएंगे तो 1 के result पर आगे ठीक है यहां तक भी कोई दिक्कत नहीं होगी अब जो ये equation बढ़ी है न वह आपकी इसको हम equation 1 का नाम दे देते हैं ये जो पूरी equation है मतलब पूरी इसका result 1 आया है ठीक है ना आप देखो तो हम जो equation 1 है उसको differentiate कर देते हैं with respect to x तो we get तो with respect to x differentiate करेंगे ना देखो क्या होगा के 0 to n ये इस equation को करेंगे ये तो constant चीज है as it is लगते हैंगे वई क्यों क्या है ये ये तो constant है तो यहां पर मैंने bracket में बार ही निकाल दिया ठीक है ना इसको first माल लेता हूँ इसको second तो क्या होगा first का differentiation होता है तो k आगे power आगे और k-1 जैसे x square का 2x है ना उसी तरह से और फिर second as it is भई x का 1 होगया तो ये as it is और फिर क्या होता भई पलस का निसान अब देखो ठीक है ना तो first का होगया है भई के आगे एक power कम और फिर ये as it is अब फिर इसका derivative होगा तो n- के इसकी power भी आगे और इसकी function की power एक कम ठीक है ना और फिर chain rule वहाँ तो x की जगा किसे ने लिए रखे 1-x ने तो इसका दो बारा होगा माइनस का 1 ठीक है वही इतनी बात समिज में आई है ना ये होगा है इसका derivative हां सोरी और फर्स्ट तो एस्टीज होगा ना आपकी वार्शेकिंड का वल्यात x की पावर के एस्टीज और क्या चल रहा है वही बराबर में इस उकल टू में वन चल रहा है तो constant का derivative क्या होता है यहां तक कोई तकलीफ नहीं होगी वही सभी को अब देखो आगे क्या करना आगे अगे हमने इसमें देखो वही हम क्या करेंगे अब यह तो constant ट्रम है इसको हम साथ में लेकर चलेंगे तो k0 to n और वही n k यह constant है न बही अब जो यह ट्रम है ना यह बार है वही चल रहे है बिल्कुल अब इस ट्रम में से मैं x की power k-1 और 1-x n-k-1 common ले लेता हूँ देखो वही x की power k-1 यह common लिया है और यह common लिया है तो common यह ले लो common का मतलब क्या होता है इसमें नहीं है ना तो इससे divide हो जाएगा यही तो होता है मतलब बस और क्या है अब देखो इसको common लेने के लिए देखो क्या होगा यह common ले लिया तो अंदर देखो क्या बचेगा तो के तो बचेगा वही के बचेगा और यह x की power k-1 तो complete बार आ गया और यह देखो इसको देखो कैसे 1-x n-k है वही अब देखो इससे मतलब जिस में नहीं है तो डिवाइड हो जाएगा डिवाइड ही होना तो है फिर यह सब इत कैंसल हो जाएगा अब इससे डिवाइड करेंगे इसको 1-x तो 1-k-1 अब आपको यह तो बिल्कुल बेसिक रूल है वह आपको पता 1-x से मतलब जिसके पास नहीं है तो डिवाइड हो जाएगा डिवाइड ही करना होता मतलब कोमन निकलने का मतलब होता डिवाइड करना इस डिरम से के यहां भी डिवाइड करतAH comprehensive divided करने के बाद यह सब आपको इसको आपने डिवाइड कर दिया अब यह देखो यह माइनस कावन है ना तो आगे ही ले ले इसको माइनस कावन आगे आजाएगा बैस के चले नहीं है तो इससे डिवाइड हो जाएगा ठीक है ना यह हो गया वई और यह जो माइनस था यह तो अमने बार निकाल ले लिया था तो यह ट्रम हागी वई अब इस चीज को देखो भई आम आसानी से समझेंगे अब यह देखो यह मैं असानी से समझा रहे हूं ताकि लंबी ना जाए थोरम और अब देखो यह से माइनस का वन है तो मैं इसको क्या लिख सकता हूं यहां से मतलब मतलब डिवाइड वाड़ा रूल बेस एक जाए गु व्हाँ इसमें एक पावर एम और एक पी पावर एन अगर यह फोरों बरफ़ामेर से और अधार एक सावन अगे तो यह थो यह रूल हो जाता अ था है तो भूआ इसको आप माल लो मन रोकूर तो इसी रेजल्ट पे आ जाएंगे, तो इस फॉर्म में, अगर मैं इस फॉर्म में लिख सकता हूं तो इस से इस में इस से में ले सब जा सकता है तो अब लगप से रूप में लेखुंगा तो मैं यहीं कर देता हूं यह वन काट एक्स Iya लगडिया similarly यह one काटके x नीचे लिखे देख क्योंकि x की power k by x क्या हो जाएगा वही x की power यह one है ना इसको a मानो और इसको mn तो x की power k minus one वही हो जाएगा तो वही लिखे दिया अब देखो वही ठीक है ने यहां तक clear होगा वही अब देखो जो नीचे है ना इसकी हम reciprocal करेंगे इसका भी reciprocal होगा तो देखो क्या होगा k0 to n बाकी system as this तो x की power k minus one one minus x n minus k minus one ठीक है और फिर क्या करना है अब ही reciprocal करना है ना तो k और reciprocal करेंगे one minus x n minus k reciprocal होगा तो यह उपर चल्या जाएगा और one minus x n minus k नीच्छे आ जाएगा ठीक है और इसी तर ऐसे n minus k है एस्टी चल रहा है और इसको क्या करेंगे भई x की power k तो है नीच्छे वाड़ेगा रैसी प्रोकर एक्सकी power k ठीक है भई यहां तक समझ में आया होगा भई और यह एक रैकेट बंद है और इस इकल टू 0 जाए जाए नहीं है भई अब देखो x की power k से x की power k एकट गया यह से यह कट गया यह एकट गया और इसके बाद देखो यह क्या बचया है यहां अंदर ब्रैकट में के इसकी 1-x ठीक है नहीं भई और n-k और यहां पर x बचया हुगा है एक और यह यह बचया है भई इस रचल्ट के साथ हम बचे हैं तो k0 to n n के x की power k-1 1-x n की power k-1 यह चल रहा है भई अब देखो इसके अंदर multiply करो भई के की इसके साथ भी इसके साथ भी तो kx हो जाएगा और अब इसकी देखो भई की द्यान से करेंगे इस x को यहां ना लिखने की बजाए यहां लिखने वो सेम बात हो गहीं इस से भी कर सकते आपको इदिक करनी है nx लिखो या x n लिखो यह की बात है पलस में kx लिखो या x k लिखो भी सेम बात है तो यह होगा भई अब देखो kx से kx कट गया ना भई कैंसल होगा अब देखो के जीरो टू एन एन के यह इस टीच चल रहा भई के एन एक्स ठीक है ना भई इस इगल टू जीरो तो भई यह आया है भई ठीक है ना इतनी देर हमने शोल करया है भई इस derivative को ही शोल करयाह है और कुछ भी इंहीं है derivative शोल करने के बाद आम यहां पर आगयी है ठीक है नै तो अब देखो भई आगे क्या करना है हमने आगी इस जो यह जो चीज आई है न直ा इसका हम माननेंगे और इस पूरे को सेकंद माननेंगे द्रांड यह सके साथ है ठीक है नहीं अब देखो चलो इसका थो हम फ़श्ट का कर देंगे भई माइनस और फिर इसका करेंगे फिरिया तीज्ट यह यह होगा देखो हमारे पास हम यह करेंगे के मल्टीपलाइंग बाई multiplying by x 1-x बताई थी न बई यहां के लगा रहे थे यह मोश्टर में इसी बकल यहां के n-k नहीं लगा न इससे multiply करनी है multiplying by x 1-x से on both sides both sides करेंगे तो बई क्या होगा यहां पर effect पड़ेगा वहां तो 0 हा कुछ नहीं होना तो effects पड़ेगा k0 to n तो अब करो भई n-k और यह x की power k-1 k-1 है न और x 1-x से multiply कर रहे हैं तो देखो वही rule लगेगा 1-x यहां जाएगा x यहां जाएगा तो यह power add हो जाएगी तो कुल मिला गई x की power k बज़ जाएगा और यह 1-x इसकी power n-k k-n x तो चली रहा है यह is equal to 0 यह star कतनी थी यह जो trump आपने छोड़ा था ना वैस इसको multiply करवाना है और x 1-x से करवाना ताकि यह x से करवाए तो x की power k हो जाए और इसकी भी एक power मतलब add होने के बाद यह n-k बज़ जाए ठीक है ना वई यह कर दिया हमने ऐसा क्यों करया वई हमने क्यों multiply करवाया है इससे क्योंकि अब देखो हमने यहाँ पर यह ट्रम थी इसका differentiation किया था ताकि हम इसका differentiation करे ना तब differentiation करते वक्त हम यह ट्रम आएगी फिर यह आएगी में तुल करने के बाद हम differentiation तो इसका यह होना है फिर इसमें से हम common निकाल लेंगे तो यह इसका final differentiation है मतलब तो फिर यह put कर देंगे हम डारेक्ट इसकी जगे है तो हम इसका use करेंगे देखो भई हम दो तो यह बात जो यह के है न सारे समोल सब इसका समोल है वही जैसे यह आसमेशन के 10 to 0 के जुकल टो 0 to n लग रहा है न इस सारे समोल कर लिए क्योंकि समोल ही चल रहा हमारा समोल ही है हां तो वी differentiate equation 2 with respect to x we get वही इसका करेंगे हम फर्स्ट इसको माल लेंगे सेकेंड इसको तो फर्स्ट का differentiation करेंगे तो देखो वही कैसे होगा फर्स्ट का differentiation के तो constant है इसका minus n हो जाएगा और यह यह ज़िए भई ठीक है नहीं यह तो अब वही देखो इस चीज का differentiation और यह के साथ लगागे चले तो बिल्कुल नहीं हां देखो यह ट्रम बनगी वही के 0-2 मतलब एन के एक्स की के 1-6 इसका differentiation यह होगा फिर यह को मन निकालने के बाद आम की step पर आएंगे इसी differentiation तो यह हुआ पूरा complete differentiation तो इसका differentiation के जागा सेकेंड की differentiation के जागा मैं इसी को पूट करूंगा ग्यान दो फर्स्ट को हैस्टीज भी रखना होगा तो के एन मैं के एन मानस एक्स को मैंश्टी भी रख वही ठीक है और फिर क्या कर derecho यह तो बार चल जाए है इसकी टेंशन मतले यह बार की निकाल रख़ने को मानद आप देखो ario ुग्राइब यह एकस की पाउर के माइनस व worn एकस की पाउर के माइनस वन यहां गया वही और window कि मैनस फच्वान नही penal कि इस द्यक्वार मेस टीक है नहीं और के माइनस अनकि के पहले भी था और यह कि यहां से आगात सुकेर हो जाएगा ना तो यह होगया यहां तक यहां तक को ने के बाद अब देखें ठीक है ने यहां कोई प्रोब्लम है अब देखो इस समैशन को अपलाई करेंगे इस पे अलग इस पे अलग तो क्या रेजल्ट मिलेगा देखो के 0 2 के सभी जगा समूल द्यान रखना है तो इसको देंगे तो यह माइनस एन कॉमन निकाल सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है अब यह देखो कि इसकी पावर के 1-x and k-1 नहीं आएगा यही है यह होगा वही अब इसको समेशन और अलग देंगे के 0 to n तो x की पावर k-1 1-x की पावर k-1 और k-n x को पीच्छे लिख दिया मैंने कोई दिक्कत नहीं करी ठीक है न वही अब देखो जो यह चीज थी यह बाई एक्वेशन एक एक्वेशन डिफाइन करी थी वही मैंने पीच्छे देखो क्या करया था जहां पर बाईनोमील एक्वेशन डगा था मैंने इसकी डाइड वन जन्रेट करी थी देखो यह रही जिसका डिफ्रेशन जिएसन क्या था एक्वेशन फस्ट का और फस्ट एक्वेशन में मैंने बाईनोमील अधा वन की खोल आगी थी न ये पूरी टा देखो मैंच को इस अच्छे के टू जीरो टू एन एन के एक्वेशन पावर के मैंनस सेम है ना तो इसका रिजल्ट कितना हो गया यह वन हो गया तो मुंतलब क्या बचा यह मैनस का एन बचा यह वन होने के बाद और यह तो कम्प्रेट बचा यह गा सब्सक्राइब के समोल है द्यान रखना में बार बार करें हूं ठीक है न यह हो गया अब यह देखो वई इस स्टेप में मैं थोड़ा आनी है अब यहां पर देखो वई एक स्टेप आगे करूंगा इसको दोबारा लिखूंगा तो इस एन को नहीं है बगले स्टेम में क्य बारा बलस कान हो जाएगा यह 0 में पलस एड करें और इस टैप पर आगे वह इन तो अब देखो इसके साथ जो यह स्टैप सेलेख के साथ मैं क्या करूंगा इंद्यान से एक बार इसको समझाना तो मैं इसको सम्झा देता हूं वही कैसे हो गाई यह देखो है है के न माइनस x इसको मैं सम्झाने के लिए क्या करेंगा देखो इसमें से मैं कुह उपनी यह तो किया हो जाएगा इसके साथ मिली यह तो पैनी तो डिवाइड में जाएगा और यहां एक और स्कूल इस आलगए understood को कि अलग अलग अप्लाई कर सकें मायनस कौमन ले ले लेंगे तो क्या दिक्कत हो जाएगी तो इसको मैं यह लिख सकता हूं हूं ना तो मतलब हम इस रेजल्ट की छाया ना ये पूट करेंगे रखेड प्रish झाल स्वारिम इस x की पावर k-1 1-x n k-1 and mx k-1 इसके जगाँ मैं वैलू पूट करनी दी है ये वैलू तो इसी वैलू को पूट करेंगे वैई ये n سुकेर तो मैं बार निकाल दूँगा ठीक है न और ये लिख़ूँगा वैई मैं और एक n यहां भी चल रहा है ठीक है भई यह n square है आप देखो n square है यहाँ multiply में उस तरफ जाकर divide में हो जाएगा ठीक है ना भई और यहाँ पर क्या बच जाएगा मतलब 1 by n बच जाएगा यह पूरी term तो चले रही है अब यह 1 by यह बच जाएगा आप क्या करेंगे multiplying by x 1 minus x on both sides क्या मिलेगा भई हमने यह उस तरफ चलेगा था तो हमें यह पराप्त होगा के 0 to n small k और x की power 1 minus x से करेंगे तो देखो एडिशन में क्या हो जाता है मुल्टिप्लिकेशन में एडिशन हो जाएगी वह पावर गी यह हो गया और इसी तरह से यह हो जाएगा भाई n minus k और फिर इसको x k by n का और square और यह यहाँ पर 1 by n बच जाए हुगा हाँ तो 1 by n x 1 minus x इसको divide में है यहाँ लिको यहाँ लिको कोई दिक्कत नहीं है यहाँ आगे भाई हम इस step पर इस step पर आने के बाद हम क्या करेंगे गई देखो झाल